हेलो नमस्कार दोस्तों तो केसे हैं आप सब स्वाथ है आपका हमारे चैनल आमनांद ब्लॉग्स पे तो दोस्तों आप इस पावर वाले सीरीज पर बहुत ज्यादा प्यार दे रहे हैं तो दोस्तों मैंने सचा की का और नई वीडियो इस सीरीज में एड़ कर दिया जाए तो किस तरह स्लश सी और मड़ी कंडिशन में अराम से निकल जाती गारे के उपरा लेटूब से तक पानी जा रही है फिर बे अराम से गारी से क्रोस कर जाती है कि अग्रा वीडियो में दोस्तों देखिये इस वीडियो में आप दोस्तों देख सकते हैं बिल्कुल ही ऑल्लिव फोर्ड इंडेवर है इसका नेक्स जनेशन दोस्तों 2016 में आया था पीछले वाले वीडियों में आपने देखा वो इसका पहले वाला जनेशन का मोडल था देखिए इसकी वाटर वेडिंग केपिसिटी भी गारी की बहुत ज़्यादा बढ़िया है अराम से गारी निकल जाती है गारी में कोई भी पड़े सानी गारी को निकलने में नहीं होती है इस वीडियों हम देखे इस यह वीडियों देखके दूस्तों आप हैरान रा इस तरह बंदे ने गाड़ी को गिल्कुल ही एक तरह एक तरफ से उठा दिया गाड़ी दो पहियों पे जूल गई फिर भी एप फोर इंटो फोर वाला विरियंट था है और गाड़ी आराम से निकल गई देख सकते हैं आप दोस्तों वीडियो में यह टॉप मोटल है गाड़ी का इस वीडियो में दोस्तों आप से देख सकते हैं ट्रेक्टर के पीछे में जो फार लगा होता है दोस्तों वही फार जिससे खेत की जुताई की जाती है वह फोर्ट के पीछे में लगाद दिया गय चाहिए पिर भी दोस्तो फोड की इंडेवर इसा अलाम से घीच रहे और दोस्तों सोड के इंडेवर भी कोई लेकिन दोस्तों यह अपने सेगमेंट में फॉर्चुनर इतना फेमस नहीं है फिचर में तो यह फॉर्चुनर से ज्यादा फिचर लोड़ेट है लेकिन उतना ज्यादा यह सेल्स नहीं हो पाती है फॉर्चुनर के बजाए दोस्तों इसका पिछले वाला जनरेशन मोडल जो था वह फॉर्चुनर से कहीं न कहीं लुक्स में पीछे रहता ता लेकिन दोस्तों यह वाला जो मोडल आफ सब देख रहे हैं जो 2016 में इसे से नेक्स जनरेशन आया था फॉर्ट की इंडेवर का वह कहीं से भी पीछे नहीं लगता है यानि कि आप सभी का ट्वेटा की फोर्चूनर से लेकिन दोस्तों लुक्स मेंटर करते हैं सबका अपिनिया अलग अलग होता है तो उमीद करता है कि वीडियो आपको पसंद आया अगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और चनल को सब्सक्राइब जरू करें और नए वीडियो देहने के लिए कमेंट जरूर करें